सबको नमस्कार करोना से निपटने के लिए दिल्ली में हम लोगों ने लॉकडाउन लगाया है लॉकडाउन लगाने ज़रूरी था ताकि करोना के केसेज में कमी आ सके चेन तूट सके लेकिन हम सब लोग जानते हैं कि लॉकडाउन खास कर गरीब लोगों के लिए बहुत बड़ा आर्थिक संकट पैदा कर देता है खास कर उन लोगों के लिए जो दिहारी करके रोज कमाते हैं रोज खाते हैं ऐसे लोगों के लिए तो अपना घर चलाना मिश्किल हो जाता है पिछले हफ़ते हम लोगों ने खासकर मजदूरों के लिए ऐलान किया था कि हर मजदूर के एकाउंट में पांच-पांच हजार रुपे हम लोगों ने डालने का ऐलान किया था आज हम दो निर्ने हम लोगों ने लिये हैं एक तो ये कि जितने दिल्ली में राशन काड़ धारक हैं लगबग 72 लाख राशन काड़ धारक हैं इन 72 लाख लोगों को अगले दो महीने के लिए मुफ्थ में राशन दिया जाएगा इसका मतलब आप ये मत निकालिएगा कि लोगडाउन दो महीने चलेगा भगवान ना करे जादा दिन चलाना पड़े भगवान करे कि जल्दी केसिस कम होना चालू हो और जल्दी लोगडाउन खतम हो लेकिन जो आर्थिक तंगी से गरीब आदमी जूज राया उसको मदद करन के लिए अगले दो महीने के लिए सरकार में निरने लिया कि अगले दो महीने के लिए सब को राशन मुफ्त दिया जाएगा दिली सरकार की तरफ से और दूसरा निरने ये है कि जितने दिली में आटो चालक हैं टैक्सी चालक हैं ये बिचारे रोज आटो चलाते थे टैक्स लोग होता है पिछले कुछ हफतों से दिल्ली के अंदर लॉकडाउन है जिसके वज़े से इन लोगों की रोजी रोटी बिल्कुल खतम हो गई है बिल्कुल बंद हो गई है तो जैसे पिछली साल हम लोगों ने किया था पिछली साल भी जब लॉकडाउन लगा था तो दिल्ल सरकार सभी आटो चालोकों और टैक्सी चालोकों को पांच-पाच हजार उपे दे कर मदद करेगी ताकि उन लोगों को इस आर्थिक तंगी के दौर में थोड़ी सी मदद मिल सके मैं ये तो नहीं कहूंगा कि उनकी सारी जो जितने देली वो कमाते थे वो उससे मदद होगी ल उन सब की मदद इस बार भी दिले सरकार करेगी ये बहुत ही कठिन दोर है जिससे हम सब लोग गुजर रहे हैं और खासतुर से जो सेकंड वैव आई है ये सेकंड वैव तो बहुत बहुत ज़्यादा खतरनाक है हम सब लोग देख रहे है की चारों तरफ कितना दुख है च चारों तरफ लोग कितने बिमार हैं, मेरी सब लोगों से हाथ जोड के विंती है, कि ये समय हमें एक दूसरे की मदद करने का है, ये समय एक अच्छा इंसान बनने का है, सब लोग, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों, चाहे इस पार्टी के हों, चाहे बीजेपी के हों, जात के हूँ, ये बीमारी तो किसी को नहीं देखती, चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, सब एक दूसरे की मदद करें, अगर कोई बीमार है, उसको अस्पिताल में एडमिट कराने की मदद कर सकते हैं, अगर कोई किसी को बेड नहीं मिल रहा है, उसको बेड दिलवाने में ढू मुझे पूरी उमीद है कि बहुत जल्द हम करोना से जीत पा लेंगे नमस्कार